से mobile number और ईमेल आईडी को लिंक करने के लिए मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, जिस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आता है। यहाँ पर इस पोर्टल के माध्यम से आप फ्री में ही अपने PAN card से mobile number को जोड़ सकेंगे और यहाँ पर आप अपने PAN card से जो mobile number, जो ईमेल आईडी लिंक करेंगे, वही same information income tax department की वेबसाइट पर भी अपडेट हो जाती है। तो यहाँ पर लिंक करने के लिए सबसे पहले आपको पैन नंबर के सेक्शन में आकर के अपना पैन नंबर टाइप कर देना है। इसके बाद में इस बॉक्स में अपना आधार नंबर फिल कर लेना है और यहाँ पर आप अपने PAN card से जो ईमेल आईडी अब लिंक करना चाहते हैं उस ईमेल आईडी को इस बॉक्स में फिल कर देना है। इसके बाद में mobile number के सेक्शन में आकर के जो mobile number अब आप अपने PAN card से लिंक करना चाहते हैं आपको इस बॉक्स में फिल कर देना है। इसके बाद में नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपके सामने एक डिक्लेरेशन आता है, जहाँ पर आपको बताया जाता है कि यहाँ पर आपको ईमेल आईडी, mobile number को अपडेट करने के लिए आपको आधार ई केवाईसी के माध्यम से अप्रूव करना होगा। उसके बाद में बिना किसी दस्तावेज को अपलोड किए हुए भी आप अपने आधार कार्ड से पैन नंबर, mobile number को लिंक कर सकेंगे। तो आपको यहाँ पर सहमति के लिए इस ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पर जो कैप्चर कोड आपको दिखाया गया है इस कैप्चर कोड को सेम वैसे ही टाइप कर देना है और यहाँ पर दिए गए सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। और यहाँ पर आपको मैसेज आता है जहाँ पर आपको बताया जाता है कि आपके ईमेल आईडी और mobile number पर एक वन टाइम पासवर्ड सेंड किया गया है, जिसको आपको फिल करने के लिए आपको यहाँ पर कंटिन्यू विद ई केवाईसी के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इतना करते ही आपके आधार कार्ड से जो भी mobile number, email ID पंजीकृत होगा उस पर एक यूआईडीएआई की तरफ से वन टाइम पासवर्ड सेंड किया जाएगा, जिसको आपको इस बॉक्स में फिल करना है। और यहाँ पर हमारे पास में ओटीपी आ चुका है, हमें इसी ओटीपी को वहाँ पर फिल कर देना है। इसके बाद में दिए गए सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपके आधार कार्ड पर जो भी इंफॉर्मेशन दर्ज होगी, आपके पिता का नाम, साथ ही में आपका जो कंप्लीट एड्रेस है वो आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको जो एड्रेस दिखाया गया है इस एड्रेस को आपको एक बार अच्छे तरीके से वेरीफाई कर लेना है। इसके बाद में आपको सबमिट करने के लिए यहाँ पर जो वेरीफाई का ऑप्शन दिया गया है इस ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद में आपके सामने authentication of mobile number and email ID का ऑप्शन आता है, जहां पर आपने जो भी mobile number अभी फिल किया है, जो ईमेल आईडी आपने फिल किया है अपने PAN card से लिंक करने के लिए, वो आपको दिखाया जाता है। तो यहाँ पर वेरीफाई करने के लिए आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन आता है कि आपको अपने PAN card से mobile number, email ID को लिंक करने के लिए यहाँ पर मैक्सिमम तीन अटेम्प्ट ही दिए जाएंगे, जिसके अंदर ही आपको इस प्रोसेस को कंप्लीट करना है। तो आप सहमत हैं तो आपको ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है।
क्लिक करते ही आपके सामने ओटीपी को फिल करने के बॉक्स आ जाते हैं, जहां पर आपने जो mobile number, email ID fill किया है उस पर एक वन टाइम पासवर्ड रिसीव हुआ होगा। ऊपर वाली रो में आपको जो मोबाइल फोन पर ओटीपी रिसीव हुआ उस ओटीपी को इस बॉक्स में फिल कर देना है और यहाँ पर आपने जो ईमेल आईडी फिल किया है उस पर जो ओटीपी रिसीव हुआ है उस ओटीपी को यहाँ पर फिल कर लेना है। आपको यहाँ पर नीचे की तरफ वैलिडेट का ऑप्शन दिया गया है, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद में आपको जनरेट एंड सेव प्रिंट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इतना करते ही आपके PAN card से मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी को अपडेट करने के लिए आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो चुकी है। आपके सामने एक्नॉलेजमेंट नंबर जनरेट होकर के आ जाता है। आपकी एक्नॉलेजमेंट स्लिप भी जनरेट हो चुकी है जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इस एक्नॉलेजमेंट स्लिप को आप अपने पास में सुरक्षित करके रख सकते हैं। अब आपको वेट करना है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से आपके PAN card से आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, साथ ही में जो आपका आधार कार्ड पर एड्रेस है वो पूरी ही डिटेल यहाँ पर अपडेट हो जाती है। तो इस तरीके से आप अपने PAN card से मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को फ्री में ही अपडेट कर सकते हैं। पर एक्नॉलेजमेंट नंबर आपको दिया गया है, इस एक्नॉलेजमेंट नंबर को मैंने लिंक दे रखा, उस पर जा कर के आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। यहाँ पर पैन नंबर को सेलेक्ट करने के बाद में जो एक्नॉलेजमेंट नंबर आपको मिला है इसको फिल करने के बाद में यहाँ पर कैप्चर कोड फिल कर देना है और यहाँ पर दिए गए सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद में आप अपने PAN card का स्टेटस जान सकते हैं कि आपके PAN card से mobile number, email ID update हो गया है।